आइए हम बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपके आध्यात्मिक शक्ति का विकास होगा। अपने अतीन्द्रिय ज्ञान की बात माने, उससे लाभ मिलेगा। माइंस से और रियल इस्टेट से, प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। अनेक प्रकार के क्षेत्र से, व्यापार से लाभ होगा। अधिक भागदौड़ बनी रहेगी। कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। दूर देश की यात्रा होगी। कोर्ट कचहरी में कोई भी वाद विवाद चल रहा हो आपको विजयश्री मिलेगी। रोग और शत्रु परास्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल होंगे और माता पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा। सरकारी नौकरी, उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। आर्थिक स्थिति आपकी सशक्त होगी। जो कार्य पाइपलाइन में उस पर आपको सफलता मिलेगी। सावधानी क्या बरतनी है, सोच विचार करके किसी महत्वपूर्ण कार्य पर निर्णय लें। उपाय क्या करना है, काला वस्त्र जरूरतमंद व्यक्ति को दे, सरसों का तेल दान करें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है स्लेटी कलर, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं Bhagya Guru कार्यक्रम। Bhagya Guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त होगा, कब होगा, ये बताएंगे। और आपको बताएंगे आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे। बारह राशियों के भी बारे में आपको विस्तार से बताएंगे कि बारह राशियां आज की क्या कहती हैं, इसके बारे में विस्तार से बताएंगे। कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन विधिवेत्ता बनेगा, किसको पुलिस सेवा में जाना है, कौन सेना में जाएगा, किसको भूमि भवन से लाभ मिलेगा, कौन पुस्तक लिखेगा, कौन फिल्म बनाएगा, किसको खेल के क्षेत्र से यश पद प्रतिष्ठा प्राप्त होगी, किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी का बरतने उपाय क्या करना है, गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 20 अगस्त 2024, दिन है मंगलवार, तिथि है प्रतिपदा, शतभिषा नक्षत्र है। सूर्योदय हो चुका है सवेरे छह बज के नौ मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छह बज के इक्यावन मिनट पर। बालवकरण है, चंद्रमा रहेगा कुंभ राशि में। शुभ मुहूर्त है दोपहर बारह बज के चार मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के पचपन मिनट तक रहेगा। राहु काल है तीन बज के चालीस मिनट से लेकर सायंकाल पाँच बज के सोलह मिनट तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको ध्यान रखना है कि चंद्रमा कुंभ राशि में, तो जब कुंभ राशि में चंद्रमा चंद्रमा हो तो आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। आपका व्यापार बढ़ेगा, कार्यक्षेत्र में वृद्धि होगी, नई नौकरी मिल सकती है और उत्तरोत्तर प्रगति होगा और धन धान में विकास होगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। राहु काल में कोई भी कार्य नहीं करें, नहीं तो कार्य होते होते रह जाएगा।
शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य लाभप्रद होता है। तो ध्यान रखिए कि कोई भी नया कार्य, अगर स्टार्टअप खोलना चाहते हैं, भूमि भवन खरीदना चाहते हैं, कोई भी नया कार्य करना चाहते हैं तो शुभ मुहूर्त में ही करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि दिशा शूल में यात्रा एकदम न करें। अगर यात्रा छोटी दूरी की है तो दही, गुड़ और केसर का तिलक लगा के यात्रा करें, माता पिता का चरण स्पर्श करके यात्रा सुखद हो जाएगा। अब आइए बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम हंग हनुमते नमः। यह जो महामंत्र है संकट मोचन हनुमान जी का है। अगर इस मंत्र को आप करते हैं तो आपके ऊपर राम भक्त श्री हनुमान जी की कृपा बरसेगी, आपका सुख समृद्धि ऐश्वर्य में वृद्धि होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, उत्तरोत्तर विकास होगा और आपकी माली हालत अच्छी होगी और कोई कोई भी किसी प्रकार की परेशानी उससे आपको मुक्ति मिलेगी। आपको क्या करना है कि केसरिया कलर का वस्त्र धारण करना है और केसरिया कलर का वस्त्र धारण करके केसरिया कलर का तिलक लगावें और पूर्वाभिमुख होकर के क्या करें कि लाल चंदन के माला से अगर इस मंत्र का जप करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा, या रुद्राक्ष के माला से भी जप कर सकते हैं। एक माला तीन माला करें, आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा।